हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका Technical Ankit में और मेरा नाम है अंकित। और आज की वीडियो redmi note 11 users के लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। So guys, redmi note 11 device के लिए miui 14 update roll out हो चुका है। और गाइस, ये जो अपडेट है ये एक ग्लोबल अपडेट है जो कि redmi note 11 device के लिए रोल आउट हो चुका है। और गाइस, इंडिया के लिए ये अपडेट कुछ समय बाद रोल आउट किया जाएगा। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने redmi note 11 device के लिए इस miui 14 update को Manually Download कर सकते हो। जी हाँ गाइस, आप अपने redmi note 11 device में miui 14 update manually download कर पाओगे और आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ। तो वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है। और गाइस, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, आपको करना क्या है, आपको अपने क्रोम ब्राउज़र पर चले जाना है। क्रोम ब्राउज़र पर जाने के बाद आपको अपने सर्च बार पर सर्च करना है redmi note 11 miui 14 download. तो गाइस, आप सभी को सिंपली ये सर्च करना है। तो जैसे आप ये सर्च करोगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ सेकंड नंबर पर एक वेबसाइट दे रखी होगी, Redmi miui 14 update download release date tracking. तो आपको इस वेबसाइट पे क्लिक करना है। तो जैसे वेबसाइट पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ आपको स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ आप देख सकोगे यहाँ मॉडल दे रखे हैं जो कि सारे रेडमी के डिवाइसेस हैं। बगल में ग्लोबल की रिलीज डेट दे रखी है, उसके बगल में चाइना लिख रखा है और उसके बगल में इंडिया लिख रखा है। तो गाइस, बेसिकली ये तीन कंट्री के अपडेट हैं। तो गाइस, यहाँ आपको मॉडल में देखना है और यहाँ आपको redmi note 11 device find करना है। तो यहाँ आपको सिंपली से स्क्रॉल करते जाना है और गाइस, जैसे आप यहाँ स्क्रॉल करोगे तो यहाँ आपका redmi note 11 device आ जाएगा। यहाँ आप देख सकते हो यह redmi note 11 device आ गया है और इसके लिए ग्लोबल अपडेट रिलीज़ हो गया। यहाँ आप देख सकते हो यहाँ ग्लोबल की लाइन में रिलीज़ लिख रखा है। तो यहाँ आपको redmi note 11 पे क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ redmi note 11 पे क्लिक करोगे आपके सामने एक और न्यू पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ आपको स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ सबसे फर्स्ट नंबर पर ग्लोबल लिख रखा होगा और उसी के नीचे अपडेट का वर्जन दे रखा होगा। तो गाइस, इस अपडेट का जो वर्जन है वो है 14.0.2.0। तो यहाँ आपको स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ रिकवरी रोम लिख रखा होगा। अपडेट का वर्जन चेक कर सकते हो जो कि 14.0.2.0 2.0 सिस्टम miui 14 है और आपको ये अपडेट android 13 के साथ दे रखा है। और गाइस इस अपडेट की रिलीज डेट दे रखी है। अपडेट का साइज देखें तो यहाँ 3.63 GB है और गाइस यहाँ ब्लू कलर में डाउनलोड लिंक दे रखी है, तो आपको उस डाउनलोड लिंक पे क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ डाउनलोड लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने एक और न्यू पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ आपको स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ कुछ सेकंड के काउंटडाउन स्टार्ट हो जाएंगे। आपको इन काउंटडाउन को ख़त्म होने का वेट करना है। तो जैसे आपके काउंटडाउन ख़त्म हो जाए तो यहाँ आपका redmi note 11 device के लिए ये miui 14 update global का डाउनलोड होने लगेगा, जिसका वर्जन 14.0.2.0 है। तो आपको इस अपडेट को डाउनलोड होने देना है अपने redmi note 11 device में। तो गाइस जैसे ही आपका ये अपडेट डाउनलोड हो जाए तो आपको अपनी होम स्क्रीन पर आ जाना है। होम स्क्रीन पर आने के बाद अब आप इस अपडेट को इंस्टॉल कैसे करोगे उसके बारे में आपको बता देता हूँ। तो गाइस आपको करना क्या है, आपको अपने फाइल मैनेजर पे जाना है। फाइल मैनेजर पे जाने के बाद जहां आपने अपडेट को डाउनलोड किया होगा आपको उस अपडेट को मूव करना है अपने इंटरनल स्टोरेज में, किसी फोल्डर में मूव नहीं करना है। फिर आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है। फ़ोन की सेटिंग में जाने के बाद आपको अपने अबाउट फ़ोन पर जाना है और अबाउट फ़ोन पर जाने के बाद आपको अपने miui 13 वर्जन पर क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ miui 13 वर्जन पे क्लिक करोगे आपका लोगो खुलकर आ जाएगा। आपको उस लोगो पर कंटिन्यूसली क्लिक करना है। तो यहाँ आपका एक एडिशनल फीचर ऑन होगा। तो यहाँ ऊपर की साइड देख सकते या थ्री डॉट दे रखे हैं, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो गाइस जैसे आप यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करोगे आपके सामने एक ऑप्शन आएगा चूज़ अपडेट पैकेज, तो आपको उस पर क्लिक करना है। तो जैसे उस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ आपके डिवाइस के सारे फोल्डर खुलकर आ जाएंगे। तो यहाँ आपको स्क्रॉल करना है, तो यहाँ आपका अपडेट आ जाएगा। तो आपको उस अपडेट पे क्लिक करना है और उस अपडेट को इंस्टॉल कर लेना है। तो गाइस जैसे आप अपडेट पे क्लिक करोगे यहाँ एक ओके का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करके उस अपडेट को इंस्टॉल कर लेना है। तो गाइस इस तरीके से आप अपने redmi note 11 device के लिए इस miui 14 update को मैनुअली डाउनलोड कर पाओगे और मैंने यहाँ इंस्टॉल करने का तरीका ही बता दिया। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और साइड में बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर देना ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.